नई तकनीक ने सोना उप जाया उन्नत भी जिसे जादू है छाया कम पानी में फसल नहराई सुख सम्रिधी नेली अंगडाई अब तो मुठी में है आसमान क्रिशी अनुसंधान संस्थान कैसे किसानों के लिए वर्दान साबित हो रहे हैं ये तो आप जानते ही है हर दिन किसान भाई बहनों के लिए ये संस्थान नैने अनुसंधान करते है आईए बात करते हैं भारतिय चारा गहा एवं चारा अनुसंधान संस्थान की जो किसानों के विकास के नए रास्ते तलाश कर रहा है करना होता है कि हर आंगन में एक गाय हो और वो भी ऐसी जो अधिक दूध देती हो विभिन्न प्रकार की घासों के लिए प्रसिद्ध वीरांगना महरानी लक्ष्मी बाई की एतिहासिक नगरी जहासी में भारत सरकार ने 1962 में चरागाह एवं चारा उत्पादन पर अनुसंधान के लिए भारतिय चरागाह एवं चारा अनुसंधान संस्थान की स्थापना की इस संस्थान के अंतरगत तीन क्षेत्रिय अनुसंधान उपकेंद्र और तात विभागों के द्वारा कारेरत है चारे की बढ़ती कमी की समस्या और उत्तम चारा फसलों के लिए चारा तक्नीकी प्रदर्शन पर एक राश्ट्रिये पहल कर संस्था द्वारा विकसित तक्नीकों को किसानों तक पहुचाने का प्रयास किया जा रहा है बहुवर्शिया घासों जैसे धमन घास, दीनानाद, गिनी, बहिया, अंजन, ध्वलू, लंपा, त्रिशंकर, अपरजिता, स्टाइलो, दशरत, कुल्थी, अजोला और गैर परंपरागत चारा फसली जैसे नागफनी और चारा गन्ना आदी की उत्पादन तक्नीकों का विक के लिए कारेरत है. चारा फसलों में उत्पादन पध्धतियों के विकास, मृदा स्वास्थे का रख रखाव, एवं जलवायू परिवर्तन का क्रिशी पर प्रभाव आदी विशेओं पर कार्य कर रहा है. संकर नेपियर बाजरा आधारित पधती द्वारा ये संस्था पोशक्तत्व प्रवंधन से खर्पत्वार रहित गुणवत्ता युक्त चारा उत्पादन करता है. प्रक्षेत्र पर लाईसी मीटर द्वारा विभिन चारा फसलों की कटाई के अनुसार जल उप्योग दक्षता का निर्धारन करने के लिए शोध किया जा रहा है. कब पानी दिनाज इन सारी चीजों के बारे में हम लोग अध्यन करते हैं. किसान अधिक उत्पादक्ता और पस्वों के लिए अधिक गुणवक्ता वाली चारा उगाते हैं. चार तरह के चारा बहु उद्देशिये व्रिक्षप, पाकर, महुआ, सहतूद और चारे वाली ठाडियां, सूबबूल, सहजन, बहुवर्शिये घासों, ध्वलू, अंजन और गिनी घास और दलहनी चारा विभिन्न संयोजनों में मिश्रित करने के लिए प्रयासरत है. पद्धती की स्थापना के लिए एक जलकुंड जिसमें 30 घन मीटर पानी संचित हो जाता है, धाल को देखते हुए रखा जाता है. चरागाहूं के लिए सबसे एहम कार्य चरागाह क्षित्रों को चिन्हित करना, उन्हें फिर से हरा भरा तथा उत्पादक बनाने के लिए घास प्रजातियां, जिनकी उत्पादकता इवं पोशकता अधिक है, लगाना चाहिए. हर हरी चीज चारा नहीं होती, चारा के लिए वो जुरूरी है जिसमें पोशकता तो हो, जतने चरागाह है सब विक्रित रूप में हो गए हैं, जानवर घूंता रहता है, जितना उसको उरजा मिलती है, उस ज्यादा उरजा खतम कर देता है चलने में, जब हमने उन्नत कर द जिसमें अम्रूद, आवला, इमली के साथ-साथ, चार घास एवं दलहनी चारा किसमों की मिश्रित खेती होती है, पशूओं के लिए पेड के पधे और जाडियों के साथ, घास के आहार संयोजनों के विभिन प्रकारों के लिए रणीतियों का विकास किया गया है, पशुओं को उचित पोशन प्रदान करने के लिए उने फसल अवशेशों के साथ साथ पैलिट भी उनके राशन में शामिल किया जाता है बीज तकनीकी विभाग गुणवत्ता युक्त चारा बीज उतपादन के विभिन पहलूं पर अनुसंधान करने के साथ साथ लाभप्रद बीज उतपादन की तकनीकियों को विकसित करता है संस्थान के वईज्यानिक अंगी कृत आदर्श चारा गाउं में किसानों के प्रक्षेतर पर प्रदर्शन, किसानों की क्षमता विकास तथा तकनीकी हस्तान तरण और किसानों की जीवी का उठान के लिए प्रयासरत है आज ये फाराई ने हमारे गाउं को जो आदर्श चारा गाउं के तहट एक तीन गाउं चैनित किये हैं जबसे हमारे यहां बर्स बर चारा उपलब दे इससे पसुओं का हैल्थ अच्छा हो रहा है दूद में बड़ोतरी हो रही है और जिससे हम लोगों की आर्थिक इस्तिधी में शुधार हो रहा है उन्नत चरा गाहों का विकास, चारा फल और व्रिक्ष की सगन फसल उत्पादन पद्धती, क्रिशीवानी की बहुवर्शिय घासों का विकास, वर्ष भर हरा चारा उत्पादन कर किसानों को आर्थिक लाभ प्राप्त हो रहा है मुठी में है आसमा अजय रहा है